हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस चैनल पर। तो दोस्तों, मैंने आपको पढ़ाना शुरू किया था शिक्षा शास्त्र और BA first semester की क्लासेस मैं ले रहा हूँ अभी। तो इसको हम लोग टॉपिक वाइज पढ़ रहे थे। पहला टॉपिक मैंने आपको पढ़ाना शुरू किया था वैदिक काल में शिक्षा, और इसके अंतर्गत हम लोगों ने पढ़ा था कि वैदिक काल में गुरु और शिष्य के बीच क्या संबंध होते थे। तो वो वाला टॉपिक हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया। तो आज एक और टॉपिक हम लोग कंप्लीट करने जा रहे हैं। आज का टॉपिक है वैदिक कालीन शिक्षा की विशेषताएं। ये भी आपसे लॉन्ग में पूछ सकता है, कभी-कभी शॉर्ट में पूछ लेता है। तो इसको हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, इसको हेडिंग वाइज पढ़ेंगे। अब इसकी विशेषताएं देखते हैं। तो सबसे पहली विशेषता इसकी क्या है? ज्ञान शिक्षा मानव जीवन का सबसे महत्वपूर्ण तत्व है। ये आपको हेडिंग डालना है। अब इसके अंतर्गत आपको क्या लिखना है, देखिए, शिक्षा ज्ञान है और मनुष्य का तीसरा नेत्र कहा जाता है शिक्षा को। शिक्षा के द्वारा समस्त मानव जीवन का विकास संभव है। विद्या माता की तरह रक्षा करती है, पिता की तरह सदमार्ग यानी अच्छा मार्ग, उचित मार्ग का पालन करने की प्रेरणा देती है और पत्नी के समान सुख देती है। और इसको यहाँ संस्कृत में भी कहा गया है, मातयो रक्षित पितेव हिते नियुक्ते कांतेव च रमयत पत्नीम स्वदेम। यानी कि वही चीज़ कही गई है कि भाई जो विद्या है वो हमारी माता के समान रक्षा करती है, पिता के समान सदमार्ग दिखाता है, पत्नी के समान हमें सुख देता है। तो शिक्षा बहुत ज़रूरी है। शिक्षा से व्यक्तित्व का विकास होता है तथा मानव जीवन की सत्यताओं से परिचित होता है। यानी आप शिक्षा ग्रहण करेंगे तभी आप मानव जीवन की सत्यताओं से परिचित होंगे। सत्यताओं का मतलब सच्चाई से। अब दूसरी विशेषता में आप लिख सकते हैं शिक्षा के उद्देश्य। हालांकि इसको हम लोग अलग से टॉपिक में पढ़ लेंगे, फिलहाल ये मैं यहाँ आपको थोड़ा सा इसका उद्देश्य बता देता हूँ। तो ये भी विशेषताओं में आप लिख सकते हैं। अल्टेकर के अनुसार, ये एक शिक्षाविद थे, इनके अनुसार ईश्वर भक्ति तथा धार्मिकता की भावना, चरित्र निर्माण, व्यक्तित्व का विकास, नागरिक तथा सामाजिक कर्तव्यों का पालन, सामाजिक कुशलता की उन्नति तथा राष्ट्रीय संस्कृति का संरक्षण और प्राचीन सॉरी प्राच प्रसार प्राचीन भारत में शिक्षा के मुख्य उद्देश्य एवं आदर्श थे। अब इसको समझ लीजिए, यानी कि शिक्षा का उद्देश्य क्या होता है। तो शिक्षा का उद्देश्य होता है ईश्वर के प्रति भक्ति और धार्मिक भावना पैदा करना, चरित्र का निर्माण करना, ये भी उद्देश्य होता है। व्यक्तित्व का विकास करना, ये भी शिक्षा का उद्देश्य होता है। नागरिक तथा सामाजिक कर्तव्यों का पालन करना, भाई आप पढ़ते हैं तभी जान पाते हैं कि हमारे क्या कर्तव्य हैं, तो ये भी इसका उद्देश्य है। फिर है सामाजिक कुशलता की उन्नति तथा राष्ट्रीय संस्कृति का संरक्षण और प्रसार करना, ये भी शिक्षा का उद्देश्य है। यानी हमारी संस्कृति सभ्यता कैसी है इसका प्रसार करना, ये भी एक उद्देश्य होता है। फिर है भारत में शिक्षा के मुख्य उद्देश्य एवं आदर्श हैं। तो इतने आदर्श मैंने जो आपको बताया। इस उक्ति के संदर्भ में हम प्राचीन काल में भारतीय शिक्षा के उद्देश्यों को जनजीवन में व्याप्त देखते हैं। वैदिक कालीन शिक्षा के अग्रलिखित उद्देश्य। अब यहाँ थोड़ा सा वही चीज़ आपको बता दी गई है, जिससे चरित्र का विकास करना, निर्माण करना, बाहरी अनुशासन के साथ साथ आंतरिक अनुशासन को महत्व देना, ये सब उद्देश्य है शिक्षा का। जीवन के प्रत्येक क्षेत्र में व्यक्ति के व्यक्तित्व का विकास करना, आंतरिक जगत का विकास करना। फिर है वैदिक साहित्य तथा कर्मकांडों, ज्ञान के अथाह सागर को और आध्यात्मिक रहस्यों की सांस्कृतिक निधि को अगली पीढ़ी में हस्तांतरित करना, ये भी एक उद्देश्य होता है। तीसरा देखते हैं प्रणाली। वैदिक काल में गुरुकुल प्रणाली थी। गुरुकुल यानी कि आश्रम में जाते थे, वो जो गुरु का गुरुकुल होता था, आश्रम होता था, वहाँ पे शिष्य जाते थे। माता पिता से अलग गुरु के घर पर ही शिक्षा प्राप्त करते थे। तो आज के जैसा नहीं था कि भाई स्कूल में जाते हैं फिर वापस घर चले आते हैं, ऐसा सिस्टम नहीं था उस टाइम। उस टाइम गुरु के घर पे यानी गुरुकुल में जाते थे, वहीं पे रहते थे, वहीं पे खाना पीना सारी व्यवस्थाएं वहाँ पर होती थी। तो यही पद्धति गुरुकुल पद्धति कहलाती थी और पद्धति को आप प्रणाली भी बोल सकते हैं। अन्य सहपाठियों के साथ वह गुरुकुल में ब्रह्मचर्य का पालन करता हुआ शिक्षा प्राप्त करता था। अगली विशेषता उपनयन संस्कार। उपनयन संस्कार में शिक्षा का आरंभ होता है, यानी जब सर्वप्रथम बालक से बालक को शिक्षा दी जाती है तो इसे ही उपनयन संस्कार कहते हैं। यह संस्कार शिशु अवस्था से बाल्यावस्था में प्रवेश करने का सूचक है सूचक है। यानी कि आप जब पढ़ने लायक हो जाते हैं, यानी कि शिशु अवस्था में तो आप खेलते कूदते हैं, आपको सारी चीज़ों का ज्ञान नहीं होता, लेकिन जब आप थोड़ा बहुत जानने लगते हैं तो आपका उपनयन संस्कार होता है। उपनयन संस्कार के द्वारा आप शिशु अवस्था को लांघ करके किस अवस्था में पहुंच जाते हैं? बाल्य अवस्था में पहुंच जाते हैं, यानी बालक हो जाते हैं। तो इस उपनयन का अर्थ क्या है? गुरु को सॉरी छात्र को गुरु के समीप लाना। बाद में यह संस्कार केवल द्विजों के लिए ही रह गया। अब द्विज कहने का मतलब ये है, देखिए चार वर्ण थे, ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र। तो शूद्र को छोड़ करके बाकी जो तीन वर्ण थे उनको द्विज बोलता था। तो ये जो उपनयन संस्कार होता था ये इन्हीं तीनों वर्णों का होता था, चौथे का नहीं होता था, यानी शूद्र का नहीं होता था।
ब्रह्मचर्य, ये भी हमारी जो है कि वैदिककालीन शिक्षा की एक विशेषताएं हैं, विशेषता है। तो प्रत्येक छात्र को जीवन के विशिष्ट भाग में ब्रह्मचर्य का पालन करना पड़ता था। आचरण की शुद्धता व सात्विकता को प्रमुखता दी जाती थी। अविवाहित छात्रों की ही गुरुकुल में प्रवेश मिलता था, यानी जो अविवाहित छात्र होते थे उन्हीं को ही गुरुकुल में प्रवेश मिलता था। पहले आप ब्रह्मचर्य का पालन कीजिए, शिक्षा प्राप्त कीजिए, फिर जब शिक्षा आपकी पूर्ण हो जाए तब गुरु आपको अनुमति देता था कि आप अब गृहस्थ आश्रम में प्रवेश कर सकते हैं, यानी शादी वगैरह कर सकते हैं। तो अगर आपकी शादी हो गई तो आप गुरुकुल में प्रवेश नहीं कर सकते थे। फिर अगली विशेषता गुरु सेवा। प्रत्येक छात्र को गुरुकुल में रहते हुए गुरु सेवा अनिवार्य रूप से करनी पड़ती थी। गुरु की आज्ञा का उल्लंघन करना पाप था और इसके लिए कठोर दंड का प्रावधान भी था। अगला है भिक्षावृत्ति। तो छात्र को अपना तथा गुरु का पालन पोषण करना पड़ता था। भिक्षावृत्ति के माध्यम से जीवन का निर्वाह किया जाता था। उस समय भिक्षावृत्ति को बुरा नहीं समझा जाता था। प्रत्येक गृहस्थ छात्र को भिक्षा अवश्य देता था, क्योंकि वह जानता था कि उसका पुत्र भी कहीं भिक्षा मांग रहा होगा। यानी कि सिस्टम कैसा था। अब देखिए, गुरु के आश्रम में सभी शिष्य चले गए तो गुरु के पास तो भाई होता नहीं था अनाज वगैरह इतना कि वो सभी शिष्यों का खुद से पालन पोषण करे, तो वो अपने शिष्यों को ही भेज देता था भिक्षा मांगने के लिए। अब उस समय भिक्षा को बहुत ज़्यादा बुरा नहीं माना जाता है, जिस प्रकार से आज माना जाता है वैसे पहले नहीं माना जाता था। पहले इसको एक सामान्य तौर पर लिया जाता था कि भाई जैसे हर एक परिवार से तो शिष्य शिष्य जाते थे पढ़ने, तो कोई भी परिवार, कोई भी गृहस्थ इसको बुरा नहीं मानता था और भिक्षा दे देता था, क्योंकि उसको पता होता था कि हमारा बेटा भी कहीं ना कहीं गुरु के यहाँ पढ़ रहा होगा और शिक्षा शिक्षा ले रहा होगा और भिक्षा मांग रहा होगा। तो ये सारी चीज़ें बहुत ही सामान्य बातें होती थी, बहुत ज़्यादा इसको बुरा नहीं माना जाता था। तो वही चीज़ लिखा है कि प्रत्येक परिवार जानता था कि उसका पुत्र भी कहीं भिक्षा मांग रहा होगा, इसलिए भिक्षा दे दिया जाता था और वही भिक्षा उन सभी के पालन पोषण के लिए काम आता था। तो ये भिक्षावृत्ति एक विशेषता थी वैदिककालीन शिक्षा की। फिर है व्यवहारिकता। उस समय शिक्षा में जीवन की आवश्यक क्रियाएं थी। अब शिक्षा दी जाती थी तो उसमें क्या-क्या सिखाया जाता था, यानी व्यवहारिक जीवन में जो उपयोग आता था उसको सिखाया जाता था, जैसे गौ पालन करना, कृषि करना, शस्त्र कला यानी कि युद्ध वगैरह, इन सब की शिक्षा दी जाती थी। इसके साथ साथ चिकित्सा की भी शिक्षा दी जाती थी, तो ये याद रखिएगा। फिर है व्यक्ति के लिए शिक्षा। वैदिक युग में गुरु छात्र का विकास करने के लिए प्रयत्नशील रहता था तथा उनका शारीरिक और मानसिक विकास करता था। यानी एक व्यक्ति का सर्वांगीण विकास होता था। सर्वांगीण विकास का मतलब अंदर से भी और बाहर से भी, यानी मानसिक विकास भी होता था, शारीरिक विकास भी होता था और व्यवहारिक विकास भी होता था, यानी कि वो सारी चीज़ें सीख करके उसको अपनाता भी था, व्यवहार में लाता भी था।
फिर आगे देखिए अवधि की बात करें तो गुरु गृह में शिक्षा की अवधि 24 वर्ष की आयु तक होती थी। 25वें वर्ष गृहस्थ आश्रम में प्रवेश करना पड़ता था। यानी कि जो है कि आप 25 वर्ष मान सकते हैं कि यानी कि 25 वर्ष जो है शिक्षा प्राप्त कर सकता था शिष्य अपने गुरु के आश्रम में। उसके बाद गुरु जो है उसको अनुमति दे देता था कि आप शादी विवाह कर सकते हैं। यानी 25 वर्ष के बाद या 24 वर्ष के बाद वो गृहस्थ आश्रम में प्रवेश कर जाता था, यानी ब्रह्मचर्य आश्रम जो है उससे निकल जाता था और गृहस्थ आश्रम में प्रवेश कर जाता था। उस समय छात्रों की तीन श्रेणियाँ होती थीं। जैसे मान लीजिए कोई वर्ष कोई शिष्य है, उसने बारह वर्ष तक अध्ययन किया तो उसको स्नातक बोलते थे। जैसे आज ग्रेजुएशन, पोस्ट ग्रेजुएशन कहते नहीं कि आप ग्रेजुएट हैं, यानी बीए पास कर चुके, बीएससी पास कर चुके, बीकॉम या कोई भी स्नातक डिग्री जब आप ले लेते हैं तो आप स्नातक हो जाते हैं। ऐसे उस टाइम होता था, अगर आप बारह तक बारह वर्ष तक अध्ययन करते हैं तो आपको स्नातक बोला जाएगा। अगर आप चौबीस वर्ष तक अध्ययन कर सकते हैं पूरा का पूरा तो आपको वसु बोला जाता था। अगर छत्तीस वर्ष तक अध्ययन करते हैं तो रुद्र, अड़तालीस वर्ष तक अध्ययन करते हैं तो आदित्य बोला जाता था। तो चौबीस वर्ष के बाद भी आप अध्ययन कर सकते थे, लेकिन चौबीस वर्ष के बाद आपकी इच्छा के अनुसार होता था कि आप चाहें तो करें या चाहें तो आप गृहस्थ आश्रम में जा सकते हैं गुरु की अनुमति से। प्राचीन काल में मुख्य रूप से शिक्षण किया जाता था, सॉरी मुख्य नहीं मौखिक। हाँ, तो ये भी जान लीजिए कि जो वैदिक शिक्षा दी जाती थी वो लिखित नहीं होती थी, यानी कोई चीज़ नोट नहीं कराया जाता था। जिससे आज प्रत्येक चीज़ लिखाया जाता है, किताब में कॉपी में लिखा हुआ होता है, वैसे पहले नहीं होता था। पहले मौखिक शिक्षा दी जाती थी, यानी कि एक दूसरे को पढ़ाया जाता था और वो पढ़ा पढ़ा करके मौखिक रूप से शिक्षा स्थानांतरित हो सकती थी एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में। यानी गुरु ने शिष्य को बताया, शिष्य बाद में गुरु बना तो उसने अपने शिष्य को बताया मौखिक रूप से। इसका प्रमुख कारण था लेखन कला तथा मुद्रण कला का अभाव। कहा जाता है वैदिक काल में लिपि का ज्ञान ही नहीं था, लिपि नहीं थी, भाषा तो थी लेकिन लिपि नहीं थी। लिपि नहीं होगी तब तक आप लिख नहीं पाएंगे, याद रखिएगा। लिपि कहने का मतलब ये जैसे का है, सा है, था है, ये सब क्या है, ये सब अक्षर हैं। तो ये लिपि इसी को बोलते हैं। अगर लिपि नहीं होगी तो अक्षर नहीं होगा। ओके, यानी किसी अक्षर को किस तरह से लिखना है इसको ही लिपि कहते हैं। लिपि लिपि का मतलब होता है लिखने का तरीका। तो लिपि नहीं थी तो लिखा जाता ही नहीं था उस टाइम, और उसमें पेपर वगैरह भी उसका आविष्कार तो हुआ नहीं था, लेखनी इन सब का आविष्कार भी नहीं हुआ था। उसमें मौखिक रूप से अध्यापक आवश्यक निर्देश देते थे, छात्र उन निर्देशों का पालन करते थे। शिक्षण विधि में प्रयोग एवं अनुभव, कर्म तथा विवेक को महत्व दिया जाता था।
अब देखिए, छात्र पाठ को कंठस्थ करता था। कंठस्थ का मतलब याद कर लेता था। अगला पाठ तब पढ़ाया जाता था जब पहला पाठ याद हो जाए। कंठस्थ करने के पश्चात छात्र उस पर मनन करते थे, यानी उसका सोच विचार करते थे। कहते हैं ना, कोई चीज़ आप मनन कीजिए, मतलब कोई चीज़ पढ़ लिए हैं तो उसको एकांत में बैठ के सोचिए उसके बारे में कि हमने क्या पढ़ा, कितना याद है, उसको सोचिए, इसी को मनन कहते हैं। उच्चारण पर विशेष बल दिया जाता था, उच्चारण पर कि भाई शब्दों का सही उच्चारण हो रहा है या नहीं। वाद विवाद भी शिक्षा प्रणाली का एक भाग था। वाद विवाद मतलब एक दूसरे को सामने बैठा करके वाद विवाद होता था, पूछताछ होता था, इससे चीज़ें देर तक याद रहती थी। वैदिक युग में शिक्षा की परंपरा को बनाए रखने के लिए अग्र शिष्य प्रणाली अपनाई जाती थी, यानी बड़े शिष्य अपने छोटे सहपाठियों को पढ़ाया करते थे। इसी को मॉनिटरिंग कहा गया है। मॉनिटर आप जानते हैं आज क्लास में होता है, उसमें क्या होता है, जो एक थोड़ा सा अनुभवी होता है, थोड़ा सा पढ़ा लिखा होता है, बड़ा शिष्य होता है, वो छोटे सहपाठियों को पढ़ाता है, तो इसको अग्र शिष्य कहा गया। शिक्षण में स्मरण, मनन, चिंतन, निर्णय, उपमा, रूपक, दृष्टांत, ज्ञात से अज्ञात, सरल से कठिन आदि का ध्यान रखा जाता था। शिक्षा का माध्यम वैदिक संस्कृत था, ये भी ध्यान में रखिए। शिक्षा जो दी जाती थी वो किस भाषा में दी जाती थी? वैदिक संस्कृत भाषा में। वैदिक संस्कृत आज के संस्कृत से कठिन मानी जाती है। जैसे आज जो संस्कृत पढ़ी जाती है वो थोड़ी नॉर्मल है, लेकिन वैदिक संस्कृत कठिन मानी जाती थी, ये बात याद रखिएगा। अब पाठ्यक्रम की बात करें, ये भी एक विशेषता थी। पाठ्यक्रम मतलब सिलेबस। पाठ्यक्रम में परापरा यानी आध्यात्मिक और सांसारिक, इसको परापरा को आध्यात्मिक और सांसारिक बोलते हैं। आध्यात्मिक का मतलब ईश्वरीय आप कह सकते हैं, और सांसारिक का मतलब भौतिक चीज़ें। विद्या यानी आध्यात्मिक और सांसारिक विद्या पढ़ाई जाती थी, वेद पढ़ाया जाता था, वैदिक व्याकरण, कल्पराशि यानी गणित, दैव विद्या, ब्रह्म विद्या, भूत विद्या, नक्षत्र विद्या, तर्क, दर्शन, निधि, आचार, छात्र विद्या आदि रखे जाते थे। ये सब सिलेबस के अंतर्गत रखे जाते थे, यानी इन्हीं चीज़ों का ज्ञान कराया जाता था। परा के अंतर्गत, परा मतलब ईश्वर, आध्यात्मिक चीज़ों के अंतर्गत क्या क्या पढ़ाया जाता था? धार्मिक साहित्य, वेद, वेदांग, उपनिषद, दर्शन रीति आदि विषयों का अध्ययन कराया जाता था। इसके अतिरिक्त राजनीति शास्त्र, अर्थशास्त्र, कृषि, गौपालन, आयुर्वेद, शिल्प, शस्त्रकला, चिकित्सा, ललित कला आदि भी पाठ्यक्रम का भाग होती थी। अगली और अंतिम विशेषता है गुरु शिष्य संबंध। इसको हम लोगों ने पहले वाले वीडियो में डिटेल में पढ़ लिया है, तो यहाँ पर भी मैं थोड़ा सा पढ़ा देता हूँ। हालांकि इसको आप अगर डिटेल में पढ़ना चाहते हैं तो आप पहली वीडियो देख सकते हैं।
उस युग में गुरु की सेवा शिष्य तन मन धन से करते थे। छात्र गुरु के लिए समस्त श्रद्धा एवं विनय रखते थे। गुरु की सेवा करना उसका धर्म होता था। आचार को देवता के समान मानते थे। आचार देवो भव। गुरु के शिष्यों के प्रति कर्तव्य थे। छात्र तथा गुरु के संबंध इस प्रकार थे। अब यहाँ कुछ शॉर्ट में मैं आपको बता देता हूँ, हालांकि आप विस्तार से देखना चाहते हैं तो आप हमारी वीडियो को देख लीजिए, प्लेलिस्ट में पड़ी होगी। शिक्षा के कर्तव्य भिक्षा मांगना था, सॉरी शिष्य का कर्तव्य, यानी शिष्य जो होता था वो भिक्षा मांगता था, उसी से पालन पोषण होता था गुरु का और शिष्य का दोनों का। लकड़ी चुनना यानी लकड़ी वगैरह बीनना, पशु चराना, पानी भरना, अध्ययन करना, आज्ञा का पालन करना गुरु के, ये सब शिष्य का काम होता था, कर्तव्य होता था। अब गुरु के गुरु का क्या कर्तव्य होता था अपने शिष्य के प्रति? अध्यापन कराना, छात्रों के वस्त्र भोजन आदि की व्यवस्था करना, चिकित्सा सेवा, ये सब। गुरु शिष्य संबंधों को विकसित करने में गुरुकुल प्रणाली का विशेष योग रहा है। गुरु एवं शिष्य एक ही परिसर में रहते थे। गुरु छात्रों की प्रत्येक गतिविधि पर ध्यान रखते थे। प्रातः जागरण, प्रार्थना, स्नान, रन रगनियन, ये क्या होता था मुझे इसके बारे में नहीं पता है। वेशभूषा, जीवन शैली, अनुशासन, ब्रह्मचर्य, ये सारी चीज़ों का पालन कराना गुरु का कर्तव्य होता था, यानी शिष्य को ये सारी चीज़ें सिखाता था। तो ये चीज़ें मैंने आपको डिटेल में पढ़ा दी हैं कि भाई गुरु का शिष्य के प्रति क्या कर्तव्य था और शिष्य का गुरु के प्रति क्या कर्तव्य था, ये सारी चीज़ें आप पढ़ सकते हैं। तो फिलहाल इस वीडियो में हम लोग इतना ही पढ़ते हैं और ये BA first semester की क्लासेस भी चल रही हैं। जल्द ही हम लोग BA second semester की क्लासेस भी शुरू कर देंगे। तो फिलहाल अभी आप BA first semester में होंगे तो उसको पढ़िए। वीडियो पसंद आ रही है तो उसको लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए।